दोस्तों, रंजीत तंजोर आर्ट में आपका स्वागत है। और कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि मज़े में होंगे। आज फाइनल हुआ है Tirupati Balaji super three D Tirupati Balaji. Super three D इसका मतलब ये काफ़ी उठे हुए हैं और आज दिन में ही लगने हैं चांदनी चौक में एक ज्वेलर्स शॉप पर। तो ये Tirupati Balaji मैं दिखाता हूँ आपको। ये लगभग बयालीस इंच बाय बावन inch forty two by fifty two. और इससे बड़े भी बनते हैं, इससे छोटी साइज़ में भी बनते हैं। किसी भी साइज़ में आप लोग मुझे ऑर्डर दे सकते हैं। और हर तरह के भगवान बनते हैं, छोटे से लेके बड़े। काफ़ी पेंटिंग आप लोग देख रहे होंगे, ये मेरी छोटी सी आर्ट गैलरी है, रंजीत तंजोर आर्ट नाम है इस आर्ट गैलरी का। जो मेरा थोड़ा बहुत कलेक्शन कर पाया हूँ वो मैंने इसमें डिस्प्ले कर रखा है। ये छोटी सी मेरी आर्ट गैलरी है और काफ़ी कलेक्शन है। तो ये जिस तरह से बनता है ये मैं बताता हूँ कि ये सबसे पहले है ना मिट्टी में मूर्ति बनती है। मिट्टी की मूर्ति बनने के बाद में पूरी कंप्लीट होने के बाद उसके बाद इसकी डाई बनती है पीओपी से, और डाई बनने के बाद में इसको फाइबर का पीस निकलता है और उसके बाद हमारा काम स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले हम एम्बोज करते हैं, जो ये उठा हुआ पार्ट है, डिजाइनिंग है, ये सारा उठा हुआ पार्ट करते हैं। एम्बोज होने के बाद में गोल्ड लगता है। अच्छा, एम्बोज में अलग-अलग मटेरियल यूज करते हैं, जैसे कि मार्बल पाउडर हो गया, French chalk powder, ceramic powder, जिसको जैसे जमता है वैसे करते हैं। उनमें फेविकोल मिला के, फेविकोल के साथ में उसको पेस्ट बना के कोन में भर के फिर ये एम्बोज हम करते हैं। और जब ये एम्बोज हो जाए तो ये गोल्ड लगाते हैं, जो बिल्कुल गोल्ड भी इतना सफाई से लगाना पड़ता है कि एक एक चीज़ क्लियर दिखे।
और जहाँ गोल्ड लग जाता है तो उसके बाद उसमें बारीक काम स्टार्ट होता है ब्रश का। और कई जगह जो सेड लगानी पड़ती है थोड़ा एंटीक दिखाने के लिए, थोड़ा ऊपर नीचे जो एक एक चीज़ उठाने के लिए। तो फिर होता है कलरिंग का काम। वो इसमें जो फूल माला लगी हुई है वो कागज़ के फूलों की है, क्योंकि जो ओरिजिनल फूल का लुक ब्रश से बनाते हैं तो नहीं आता, तो कम से कम माला लगाने से थोड़ा सा और चार चाँद लग जाते हैं पेंटिंग में। और कलरिंग का काम होता है तो उसमें जैसे प्लेन कलर पहले भरना है, उसके बाद फिर बारीक ब्रश से शेडिंग लगाना, उसके बाद डिज़ाइन बनती है, ये डिज़ाइनिंग वगैरह, तब जाके एक पेंटिंग फाइनल होती है। उसके बाद फ्रेमिंग, और फ्रेम भी है तो वुडन फ्रेम है जो कि साउथ में होती है, वही फ्रेम हम लोग करते हैं। दिल्ली एनसीआर में हमारे अलावा इस तरह की फ्रेम कोई नहीं करता है। हम खुद इसको लकड़ी ले के आरा मशीन से चिरवा के और फिर उसके बाद में बनाते हैं हम इस तरह की फ्रेमिंग। तो किसी को भी छोटी साइज़, बड़ी साइज़ या हर तरह के जो भी साइज़ बनवाना हो तो मेरे से कांटेक्ट कर सकता है। मेरा नंबर है nine three one double three double two four three one. और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को दबाएं, तभी आप मेरे नए नए वीडियो आप देख सकते हैं नई नई पेंटिंग के साथ। और अगर आप इंडिया में या वर्ल्ड में कहीं भी हैं तो वहाँ से मुझे ऑर्डर दे सकते हैं। घर पे पहुँचाने की मेरी गारंटी होती है। बस ये कोरियर का चार्ज आपको देना पड़ता है, बाकी पूरा पैक करके बॉक्स बना के और पेंटिंग डिलीवर करते हैं हम लोग। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।